Hello doston, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech vlog। तो ये है फायरबोल्ट की Budget calling watch, जिसमें आपको ढेर सारे फीचर्स मिलने वाले हैं और कुछ फीचर्स ऐसे ही मिलते हैं जो कि आपको फायरबोल्ट की ही महंगी वॉचेस में नहीं मिलते हैं। और इस वॉच का नाम है Fireboltt Ninja calling pro। तो आज इस वॉच की unboxing एंड full review होने वाला है। इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो video को एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो आप लोगों को क्या करना है आप लोग समझदार हैं, कर दीजिए, कर दिया। अब चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पर आपको इस तरह का बॉक्स मिल जाता है, खूबसूरत सा वॉच की डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और सभी जगह पर यहाँ पर फीचर्स मेंशन किए हुए मिल जाते हैं जिसके बारे में video में बात करेंगे। बाकी यहाँ पर आपको क्यूआर कोड मिल जाता है जिसको स्कैन करके आप डफिट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मैनुअल मिल जाती है, उसके बाद काफ़ी सारे कार्ड्स मिल जाते हैं जैसे कि गाना का सब्सक्रिप्शन हो गया, उसके बाद यहाँ पर आपको वारंटी कार्ड वगैरह मिल जाता है। यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको वॉच रखी हुई मिल जाती है और एक केबल मिलती है जिससे आप वॉच को चार्ज कर सकते हैं। और देख सकते हैं वॉच काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। बाकी यहाँ पर प्लास्टिक फिल्म लगी हुई है सेंसर पे, इसको हटा लेना ज़रूरी है, तभी आपको अच्छी एक्यूरेसी मिलेगी। इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको राइट साइड में बटन मिल जाती है और यहाँ पर बैक साइड में आपको सेंसर्स मिल जाते हैं और यहाँ पर चार्जिंग कनेक्टर है। बाकी इस साइड में यहाँ पर आपको माइक्रोफोन मिल जाता है और यहाँ पर आपको स्पीकर वेंट दिया गया है। तो अब इसको ऑन करते हैं और फ़ोन से पैक करते हैं। तो यहाँ पर बटन को प्रेस करके होल्ड करना है और देख सकते हैं यहाँ पर फायरबोल्ट की ब्रांडिंग आ चुकी है और वॉच ऑन हो गई है। बाकी मैंने अपने फ़ोन में डफिट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है और इसको पेयर करना काफ़ी ईजी है, आप लोगों को पता है। बस जाना है ऐड डिवाइस पे और देख सकते हैं यहाँ पर वॉच आ गई है, बस इस पर टैप कर देना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। बाकी पेयर होने के बाद आपको ब्लूटूथ पेयरिंग रिक्वेस्ट आएगी, उसको ओके कर देना है और that's it, आपका काम हो जाएगा। तो ये रही वॉच। और सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की डिज़ाइन देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है और कॉम्पैक्ट है। ये सभी रिस्ट पे अच्छी लगने वाली है, चाहे पतली रिस्ट की बात करें, मीडियम साइज़ की बात करें या फिर बड़े रिस्ट की बात करें, सभी पे ये सूट करने वाली है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको ऊपर साइड के जो फ्रेम मिलते हैं वो मेटल के दिए गए हैं और नीचे साइड की बॉडी प्लास्टिक की मिल जाती है। तो बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी मिलती है और लुक वाइज वॉच काफ़ी अच्छी लगती है। बाकी इसमें आपको ट्वेंटी एम एम का काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्ट्राइप भी मिल जाता है। इसके वेट की बात करें तो इसका वेट है ओनली फोर्टी ग्राम्स, तो काफ़ी लाइट वेट है और अगर आप देर तक भी पहनते हैं तो आपको ज़्यादा फील नहीं होगा। बाकी इसमें आपको I P sixty seven की रेटिंग मिलती है, तो बारिश वगैरह में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। आते हैं डिस्प्ले पे तो यहाँ पर आपको 1.69 इंचेस की काफ़ी अच्छी क्वालिटी की टीएफटी डिस्प्ले मिल जाती है और ये एक एचडी पैनल है, तो डिस्प्ले शार्प है। और ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है, आउटडोर में आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। रही बात इसके बेजल की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफ़ी मोटे मोटे बेजल देखने को मिल जाते हैं और आप लोगों को पता है कि बजट वॉचेस में आपको इतने बेजल मिलते हैं। तो डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर आपको डिसेंट मिल जाती है और इसमें आपको रेस्ट टू वेक फंक्शन भी मिल जाता है जो कि काफ़ी सही से वर्क करता है और जैसे ही बैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी। रही बात वॉच फेस की तो यहाँ पर आपको built in nine watch faces का सपोर्ट मिल जाता है वॉच में, तो एक टाइम आप नाइन वॉच फेस वॉच में रख सकते हैं, ये मुझे काफ़ी सही लगा। उसके साथ ही यहाँ पर आपको कस्टम वॉच फेस का फीचर भी मिल जाता है, तो आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है।
एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको 150 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट भी मिल जाता है और काफ़ी सारे वॉच फेस दिए गए हैं। तो यहाँ पर वॉच फेस के बारे में आप लोगों को चिंता नहीं करनी है। उसके साथ ही यहाँ पर आपको आठ प्रकार की मेन्यू स्टाइल भी इसमें मिल जाती है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मेन्यू स्टाइल को आप लगाकर इसमें एंजॉय कर सकते हैं। फीचर्स की बात करें तो चलते हैं इसकी मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक्टिविटी मिल जाती है, जहाँ पर आप एक्टिविटी रिकॉर्ड्स देख सकते हैं और यहाँ पर आपको स्टेप्स, कैलोरी, ट्रेनिंग ये सब डेटा वगैरह शो हो जाते हैं। उसके बाद फ़ोन कॉल में जाएंगे तो यहाँ पर आपको रिसेंट कॉल, डायल पैड और कॉन्टैक्ट्स का फीचर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको heart rate, sleep tracking, blood pressure, S P two, training में जाएंगे तो यहाँ पर आपको 120 स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा है और इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक्यूरेसी के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप ट्रेनिंग रिकॉर्ड्स देख सकते हैं। इसमें आपको वेदर फोरकास्ट मिल जाता है और सात दिन का वेदर आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद मैसेजेस यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद कैमरा शटर हो गया, म्यूजिक प्लेयर यहाँ पर आपको मिल जाता है और यहाँ पर आपको वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पर आपको काउंटडाउन और अलार्म का फीचर मिल जाता है और देख सकते हैं यहाँ पर वॉच में आप अलार्म को सेट कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं और ये फीचर यहाँ पर आपको मिल जाता है। बट फायरबोल्ट की दूसरी वॉचेस में आपको ये फीचर नहीं मिलता है, आपको एप्लीकेशन में जाना पड़ता है अलार्म को सेट करने के लिए। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई इसकी। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको स्टॉप वॉच और मेंस्ट्रुअल साइकिल ट्रैकर का फीचर भी दिया गया है लेडीज़ के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको फ्लैश लाइट और फाइंड फोन का फीचर दिया गया है और इसमें आपको चार गेम्स भी मिल जाते हैं। पहले गेम की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह का गेम दिया गया है। दूसरे गेम की बात करें तो यहाँ पर ये वाला गेम मिल जाता है हैमस्टर। तीसरे गेम की बात करें तो यहाँ पर फ्लॉपी बर्ड वाला गेम दिया गया है और चौथे गेम की बात करें तो ये पजल वाला गेम आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको चार गेम मिल जाते हैं जिसको खेलकर आप टाइम पास कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर आपको कैलकुलेटर का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो इसमें आप आराम से गुणा गणित कर सकते हैं और इसका कैलकुलेटर काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद अदर्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले मिल जाता है जहाँ पर brightness, auto sleep, watch face और मेन्यू व्यू की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आठ प्रकार की मेन्यू स्टाइल इसमें मिल जाती है। सबसे पहले है लिस्ट, उसके बाद है हनीकॉम, तीसरी है ग्रिड, उसके बाद parallel, surface, crescent, full moon, helm, list. तो यहाँ पर आपको इतनी सारी मेन्यू स्टाइल भी मिल जाती है जो कि यूज़ करने में काफ़ी अच्छी लगती है। उसके बाद यहाँ पर क्विक भी मिल जाता है, तो ये रेस्ट वर्क फंक्शन है, इसको आप अगर ऑफ कर देते हैं तो आपका रेस्ट वर्क फंक्शन वर्क नहीं करेगा, तो इसको आप ऑन करके रखना। उसके बाद कॉल अलर्ट में जाएंगे तो यहाँ पर मोड में जाएंगे तो यहाँ पर vibration, vibrate and ring, mute, ये आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि कॉल आता है तो आपको क्या चाहिए। उसके बाद वाइब्रेशन की आप इंटेंसिटी को घटा बढ़ा सकते हैं और वाइब्रेशन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको इसमें मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको D N D mode, low power mode, phone call, B T reset, system about, तो ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पर इस वॉच की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी निकल कर आई और आप लोगों को बता दूं कि आपके भाई ने दोबारा से जिम ज्वाइन कर लिया है, तो यहाँ पर जिम में मैं अच्छे से इसकी टेस्टिंग कर लेता हूँ और एक्यूरेसी मुझे काफ़ी सही लगी इस वॉच की। सबसे पहले इसके पेडोमीटर की बात करें तो यहाँ पर मैंने 150 स्टेप्स लिए और इसने 153 काउंट किए। उसके बाद उसी को मैंने कंटिन्यू किया और 300 स्टेप्स लिए और इसने 302 काउंट किए, तो रिजल्ट काफ़ी हद तक एक्यूरेट आया है। तो यहाँ पर जो पेडोमीटर मिलता है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है।
हार्ट रेट की बात करें तो इसका हार्ट रेट भी काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है और रिजल्ट काफ़ी कंसिस्टेंट आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया है और इसका जो डेटा है वो बिल्कुल मैच कर रहा है ऑक्सीमीटर से। सबसे पहले मैंने नॉर्मली चेक किया, उसके बाद मैं दौड़ कराया, दोबारा से चेक किया तो भी देख सकते हैं ये रीडिंग बिल्कुल मैच कर रही है। तो हार्ट रेट भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। रही बात एस की, तो यहाँ पर आप लोगों को पता है कि एस के लिए आप लोग वॉच पर भरोसा नहीं कर सकते हैं और देख सकते हैं जो रीडिंग आ रही है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे आ रही है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि एस के लिए वॉच पर बिल्कुल भी रिलाई ना करें। रही बात स्लीप ट्रैकिंग की, तो यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी मुझे बस ठीक ठाक लगी, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं लगी। और इसमें आपको जो ब्लड प्रेशर का फीचर मिलता है वो आप लोगों को पता है कि बस गिमिक है और एक फीचर ऐड करने के लिए दिया जाता है, तो ब्लड प्रेशर बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं होता है किसी भी वॉच में। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर आपको प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी मिल जाती है इस वॉच में। अब ये कॉलिंग वॉच है तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर मिल जाता है और दोनों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप आराम से बात कर सकते हैं। स्पीकर काफ़ी ज़्यादा लाउड है। बाकी जब कॉल आता है तो कॉल को म्यूट कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं और रिसीव करके बात कर सकते हैं। और जब कॉल को रिसीव करते हैं तो यहाँ पर आपको कॉल स्विच का फीचर भी मिल जाता है। तो अगर आप वॉच पर कॉल को रिसीव करते हैं तो स्विच करके फ़ोन से बात भी कर सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पर आपको डायल पैड भी मिल जाता है और आप अपने एट फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को इसमें ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसके स्पीकर की क्वालिटी आप लोगों को सुना देता हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया लग जाए।
एयरटेल में राउर स्वागत बा। प्रीपेड सेवा खातिर एक दबाएं। पोस्टपेड सेवा खातिर दो दबाएं। एयरटेल फिक्स्ड लाइन सेवा खातिर।
तो देख सकते हैं स्पीकर काफ़ी ज़्यादा लाउड है और आवाज़ काफ़ी क्लियर आती है। रही बात मैसेज की नोटिफिकेशन की, तो मैसेज को आप पढ़ सकते हैं, रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं मिलता है और आपको अच्छी खासी लेंथ मिल जाती है। उसके साथ ही यहाँ पर आपको हिंदी का सपोर्ट भी मिल जाता है। बाकी रही बात कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पर इसकी कनेक्टिविटी भी काफ़ी सही है और इसमें आपको डफिट एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और डेटा वगैरह आसानी से इसमें सिंक हो जाते हैं। और एप्लीकेशन पर नजर डालें तो सबसे पहले पेज पर जाएंगे तो यहाँ पर आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं और देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारे स्टेप्स मैंने लिए हैं। और यहाँ पर एक्टिविटी में जाएंगे आउटडोर रनिंग में तो देख सकते हैं यहाँ पर जो जो मैंने एक्टिविटी की है उसके रिकॉर्ड्स को आप यहाँ से देख सकते हैं और काफ़ी डिटेल में आपको जानकारी मिल जाती है। दूसरे पेज पर जाएंगे तो यहाँ से वॉच को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि वॉच फेस चेंज कर सकते हैं। आपको जिस एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन ऑन करना है वो यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अलार्म, शटर, कॉन्टैक्ट्स को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। अदर्स में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारी सेटिंग्स मिल जाती है और यहाँ पर आपको थर्टी सेकंड्स का टाइम मिल जाता है स्क्रीन ऑन टाइम, जो कि सही है। बाकी लास्ट में जाएंगे तो यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, अपना गोल सेट कर सकते हैं और इसमें आपको गूगल फिट का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो एप्लीकेशन काफ़ी सही है, काफ़ी मिनिमल एप्लीकेशन है और कनेक्टिविटी वगैरह आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है इस वॉच में, कोई भी इशू नहीं मिलता है। रही बात यूआई की, तो यहाँ पर आपको काफ़ी फ्लूइड यूआई भी देखने को मिल जाता है और अच्छा यूआई है, यूनिक है। सबसे पहले ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर मिल जाता है, जहाँ पर आपको ब्राइटनेस, उसके बाद यहाँ से मेन्यू स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, सेटिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको D N D, power saving mode और यहाँ से कॉलिंग फंक्शन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन दिख जाती है।
लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले विजेट्स मिल जाते हैं, जहाँ पर आप ये सब फीचर्स यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से आप मेन्यू में जा सकते हैं। तो यहाँ पर मेन्यू में आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि एक्टिविटी हो गया, उसके बाद phone call, sleep, heart rate और म्यूजिक प्लेयर, वेदर। और यहाँ पर आप फीचर को ऐड भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको जो फेवरेट फीचर है तो यहाँ पर मैं कैलकुलेटर को ऐड कर देता हूँ। तो इस तरह से आप ऐड भी कर सकते हैं इसमें। बाकी डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से, और बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ और ऑन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का यूआई मिल जाता है जो कि काफ़ी फ्लूइड है और लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता है इसमें। अब लास्ट में बात आती है इसके बैटरी बैकअप की, तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा बैटरी बैकअप भी मिल जाता है और ये आप लोगों के यूसेज के ऊपर डिपेंड करने वाला है कि आप लोग किस तरह से यूज़ करते हैं। ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको कम बैटरी बैकअप मिलेगा, बाकी कम यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप मिलेगा। और मेरे सबसे यहाँ पर आपको कॉलिंग फंक्शन के साथ दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा, जो कि अच्छा है कॉलिंग वॉच के हिसाब से। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस है वो है दो हज़ार और बाद में इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो दो हज़ार का सबसे काफ़ी सही वॉच है। यहाँ पर आपको डिज़ाइन काफ़ी अच्छी मिल जाती है, बिल्ड क्वालिटी और डिस्प्ले काफ़ी अमेजिंग है, फीचर्स आपको काफ़ी सारे मिल जाते हैं और एक्यूरेसी भी इस वॉच की काफ़ी अच्छी है। तो देखा जाए तो दो हज़ार का सबसे भाई काफ़ी सही वॉच है और अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। कमी की बात करें तो यहाँ पर इसके डिस्प्ले में जो बेजल मिलता है वो काफ़ी मोटा मिलता है और इसकी जो स्लिप ट्रैकिंग है वो उतनी एक्यूरेट नहीं है, आपको बस ठीक ठाक एक्यूरेसी मिल जाती है। तो ये इसमें कमी लगी मुझे। तो अगर आप लोगों को लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल रात में वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि ये वॉच काफ़ी पहले आ गई थी बट इसका वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था, तो इसलिए मैं थोड़ा सा लेट आ रहा हूँ। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय।